जय हिंद मित्रों, आज हम भारत के भूगोल की सीरीज दूसरा लेकर उपस्थित हैं। तो आइए देखते हैं, दोआब किसे कहा जाता है? दो नदियों के बीच की भूमि। गंगा का मैदान कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश, बिहार एवं पश्चिम बंगाल राज्य में। ब्रह्मपुत्र मैदान कहाँ स्थित है? हिमालय पर्वत एवं मेघालय पठार के बीच स्थित एक लंबा एवं सकरा मैदान। काली नदी कहाँ से उद्गमित हुई है? हिमालय के पीछे स्थित उत्तुंग हिमनदी के हिम से। चंबल नदी कहाँ से निकलती है? मध्य प्रदेश के महू के पश्चिम स्थित उच्च भूमि उच्च भूमि से निकलती है। सोन नदी कहाँ से निकलती है? नर्मदा नदी के उद्गम स्थान स्थान से कुछ ही दूर स्थित पेंड्रा पठार से। मृदा शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? लैटिन भाषा के शब्द सोलम से। रेगुर मिट्टी किसे कहा जाता कहते हैं? काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी कहते हैं। कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त है? काली मिट्टी, जिसे रेगुर या रेगड़ मिट्टी कहते हैं। भारत में सर्वाधिक क्षेत्र में पाई जाने वाली मिट्टी कौन सी है? कछारी मिट्टी है। भारत में सर्वाधिक क्षारीय क्षेत्र कहाँ पाया जाता है? गुजरात राज्य में। चाय बागानों के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त है? गारी, अम्लीय और अच्छे जल निकासी वाली मिट्टी। भारत के किस राज्य में सर्वाधिक सिंचाई नलकूपों से होती है? उत्तर प्रदेश में होती है। भारत में माला नहर तंत्र को प्रस्तावित किसने किया था? ये कैप्टन दिनशा जे दस्तूर ने किया था, ये मोस्ट है। इंदिरा गांधी नहर का उद्गम स्थल है हरके बैराज के निकट ब्यास एवं सतलज नदी के संगम से। निचली गंगा नहर का उद्गम स्थान है नरौला बुलंदशहर। सरदार सरोवर परियोजना से लाभान्वित होने वाला होने वाले राज्य कौन कौन से हैं? ये गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान। सरदार सरोवर परियोजना से सर्वाधिक लाभ किस राज्य को मिलता है? ये गुजरात को मिलता है। ओंकारेश्वर परियोजना किस नदी से संबंधित है? ये नर्मदा नदी से संबंधित है, ये भी मोस्ट है आगे। नर्मदा बचाओ आंदोलन किस बाँध से संबंधित है? सरदार सरोवर बाँध से। भाखड़ा नांगल किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है? पंजाब, हरियाणा और राजस्थान की ये संयुक्त परियोजना है। भाखड़ा नांगल बाँध किस नदी पर बनाया गया है? ये सतलज नदी पर बनाया गया है। शिव समुद्रम जलप्रपात परियोजना कहाँ स्थित है? कर्नाटक में कावेरी नदी पर स्थित शिव समुद्रम स्थित है। नागार्जुन सागर परियोजना कहाँ स्थित है? आंध्र प्रदेश के नंदीकोड़ा गाँव के निकट कृष्णा नदी पर यह स्थित है। हीराकुंड बाँध कौन सी नदी पर बनाया गया है? ये उड़ीसा में बनाया गया महानदी पर। चंबल नदी पर कौन सा बाँध स्थित है? गांधी सागर बाँध स्थित है। टिहरी बाँध कहाँ बना है? ये उत्तराखंड राज्य के टिहरी के नज़दीक भागीरथी नदी पर ये बनाया गया है टिहरी बाँध।
मैथान, बेलपहाड़ी एवं तिलैया बाँध किस नदी पर स्थित है? ये दामोदर की सहायक नदी बाराकर पर स्थित है। अलमाटी बाँध किस नदी पर स्थित है? ये कृष्णा नदी पर स्थित है। इडुक्की बाँध परियोजना कहाँ स्थित है? ये केरल राज्य में पेरियार नदी पर स्थित है। कल्याण कलयोंग जल विद्युत परियोजना कहाँ स्थित है? ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कलयोंग नदी पर स्थित है। कालागढ़ बाँध किस नदी पर स्थित है? ये रामगंगा नदी पर। पोंग बाँध किस नदी पर बनाया गया है? ये ब्यास नदी पर बनाया गया है। मेजा बाँध कहाँ स्थित है? राजस्थान के भीलवाड़ा ज़िले में कोठारी नदी पर स्थित है। बगलीहार परियोजना कहाँ स्थित है? ये चिनाब नदी पर स्थित है, जो कि जम्मू कश्मीर में है। तमिलनाडु का समुद्र तट किस नाम से जाना जाता है? ये कोरोमंडल तट के नाम से जाना जाता है। श्रीहरिकोटा द्वीप कहाँ स्थित है? आंध्र प्रदेश में पुलिकट झील के निकट। पाक की खाड़ी किन किनके बीच स्थित है? ये मन्नार की खाड़ी और बंगाल की खाड़ी के मध्य स्थित है। लक्षद्वीप कहाँ स्थित है? ये अरब सागर में स्थित है। रामेश्वरम किस राज्य का हिस्सा है? ये तमिलनाडु का हिस्सा है रामेश्वरम, ये पूछा जा सकता है। भारत के कितने राज्य तटरेखा से लगे हैं? नौ राज्य जो हो तटरेखा से लगे हुए हैं। जुकू घाटी कहाँ स्थित है? भारत के पूर्वोत्तर राज्य नागालैंड के जुरू श्रेणी के पीछे। युथांग घाटी कहाँ स्थित है? ये गंगटोक सिक्किम की राजधानी से एक सौ उनचास किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, ये गंगटोक में। कौन सी जनजाति दीपावली को शोक का त्यौहार मनाती है? ये थारू मनाती है। थारू जनजाति का निवास स्थान कहाँ है? उत्तराखंड के नैनीताल में, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर के तराई क्षेत्र में, दो जगह है। संथाल जनजाति निवास करते हैं पूर्वी भारत, मुख्यतः पश्चिम बंगाल, बिहार, झारखंड, उड़ीसा और असम राज्य में। कौन सी जनजातियाँ इस प्रवास किया करते हैं? ये भोटिया जनजाति हैं। बहुविवाह प्रथा, बहुविवाह की प्रथा किस जनजाति में प्रचलित है? ये टोडा जनजाति में प्रचलित है। और भील जनजाति कहाँ पाई जाती हैं? गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और राजस्थान में पाई जाती हैं। उज्जैन किस नदी के तट पर स्थित है? ये क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित है, जो कि मध्य प्रदेश में है। हुंडरू प्रपात किस नदी पर स्थित है? ये स्वर्णरेखा नदी पर स्थित है। वेम्बानाड झील कहाँ पर स्थित है? कहाँ पर है? केरल में है। चिल्का झील कहाँ स्थित है? उड़ीसा तट पर स्थित है। भारत के किस राज्य में फुलहर झील स्थित है? ये पीलीभीत जिले में स्थित है। अष्टमुड़ी झील कहाँ स्थित है? ये केरल में स्थित है। भारत में सबसे कम वर्षा वाला स्थान कहाँ है? ये लेह है, जो कि कश्मीर पड़ता है। कश्मीर क्या वो लद्दाख में पड़ता है। चेरापूंजी कहाँ स्थित है? भारत के पूर्वोत्तर राज्य मेघालय में स्थित है।
भारत के हरित क्रांति के पिता कौन माने जाते हैं? डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन माने जाते हैं। हरित क्रांति से सर्वाधिक उत्पादन किस खाद्यान्न का हुआ है? गेहूँ की फसल को हुआ सर्वाधिक फायदा। नेक्स्ट, हरित क्रांति के फलस्वरूप गेहूँ का प्रति एकड़ रिकॉर्ड उत्पादन कितना था? प्रति एकड़ 2000 किलोग्राम। गुलाबी क्रांति किससे संबंधित है? प्याज उत्पादन से। नीली क्रांति किससे संबंधित है? मत्स्य उत्पादन से। रबी की प्रमुख फसल कौन सी है? गेहूँ, जौ, चना, मटर, सरसों, मसूर तथा आलू इत्यादि। खरीफ की फसलें कौन सी हैं? चावल, ज्वार, बाजरा, मक्का, तिल, मूंगफली इत्यादि। कल्याण सोना किस फसल की किस्म है? ये गेहूँ की है, मोस्ट है, पूछा जा सकता है। भारत के किस राज्य का गेहूँ उत्पादन प्रथम स्थान है? उत्तर प्रदेश का है। पूसा सुगंधा पाँच किसकी एक सुगंधित किस्म है? ये धान की है, मोस्ट है, ये भी पूछा जा सकता है आगे। अमन धान कब उगाया जाता है? मानसून के दौरान जून जुलाई माह में। चावल का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन है? ये पश्चिम बंगाल है। भारत का सबसे बड़ा कपास उत्पादक राज्य कौन है? ये गुजरात है। कौन सा राज्य भारत का शक्कर का प्याला कहा जाता है? ये उत्तर प्रदेश को कहा जाता है। पीत क्रांति किससे संबंधित है? तिलहन के उत्पादन से संबंधित है। बैलाडीला खान कहाँ स्थित है? ये छत्तीसगढ़ में स्थित है, जो कि लौह अयस्क के लिए माना जाता है। छत्तीसगढ़ में कोरबा किस लिए जाना जाता है? एल्युमिनियम उद्योग के लिए। खेतड़ी किस लिए प्रसिद्ध है? तांबे के समृद्ध भंडार के लिए। मध्य प्रदेश के मलाजखंड किस लिए प्रसिद्ध है? तांबा उत्पादन के लिए। नामचिक नामफुक कोयला क्षेत्र अवस्थित है अरुणाचल में। ये पूछा जा सकता है कि ये कहाँ स्थित है, नामचिक नामफुक। भारत में सर्वाधिक कोयला भंडार कहाँ पाया जाता है? ये झारखंड में पाया जाता है। तालचेर प्रसिद्ध कोयला क्षेत्र कहाँ स्थित है? उड़ीसा के अंगुल अंगुल जिले में। किस खनिज को काला सोना की संज्ञा दी जाती है? कोयला को दी जाती है। तुरामडीह में किस खनिज का खनन होता है? यूरेनियम का खनन होता है। भारत में सर्वाधिक खनिज युक्त शैल कौन सा है? ये धारवाड़ तंत्र है। कुडनकुलम आणविक शक्ति परियोजना कहाँ स्थित है? ये तमिलनाडु राज्य में स्थित है। कलपक्कम किस लिए प्रसिद्ध है? परमाणु संयंत्र के लिए। नाभिकीय विद्युत परियोजना की पहली परियोजना है ये कलपक्कम। भारत में, भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा केंद्र कौन सा है? तारापुर परमाणु ऊर्जा केंद्र, जो कि महाराष्ट्र में स्थित है। सतारा किस लिए प्रसिद्ध है? पवन ऊर्जा संयंत्र के लिए प्रसिद्ध है। राणा प्रताप सागर परियोजना का संबंध किससे है? शक्ति संयंत्र परियोजना से। भारत में प्रथम जल विद्युत संयंत्र की स्थापना कहाँ की गई? ये सिकंदराबाद में की गई है। बोकारो तापी बिजली घर कहाँ स्थित है? ये झारखंड राज्य के हजारीबाग जिले में स्थित है।
भारत में सर्वाधिक, भारत में ऊर्जा का सर्वाधिक स्रोत क्या है? ये कोयला है। भारत का सबसे बड़ा तेल शोधनशाला कारखाना कौन सा है? डिगबोई है, जो कि असम में पाया जाता है, डिगबोई तेल शोधन। रवा तेल क्षेत्र कहाँ स्थित है? कृष्णा पूर्वी तटीय क्षेत्र में कृष्णा, गोदावरी तथा कृष्णा नदियों के डेल्टा में स्थित है रवा तेल क्षेत्र। पूछा जा सकता है कि रवा तेल क्षेत्र कहाँ स्थित है, तो ये गोदावरी और कृष्णा नदियों के डेल्टा में स्थित है। एनरॉन शक्ति परियोजना का स्थल कहाँ है? महाराष्ट्र राज्य के डोभाल में स्थित है। डोलवी इस्पात संयंत्र कहाँ स्थित है? ये महाराष्ट्र में स्थित है। हिंडाल्को कब स्थापित हुआ? उन्नीस सौ अट्ठावन में स्थापित हुआ। भारत का सबसे बड़ा जहाज तोड़ने का कारखाना कहाँ स्थित है? ये गुजरात के खंभात की खाड़ी में स्थित अलंग नामक स्थान है। अलंग नामक बंदरगाह जो है दुनिया का सबसे बड़ा जहाज तोड़ने का कारखाना है। हिंदुस्तान हिंदुस्तान केबल फैक्ट्री कहाँ अवस्थित है? ये रूपनारायणपुर है, नारायणपुर, जो कि पश्चिम बंगाल में पड़ता है। भारत में चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य उत्तर प्रदेश 2020 के अनुसार। भारत में रबर उद्योग कहाँ स्थित है? ये पंजिम गोवा में स्थित है। भारत में प्रथम कपास मिल सूती वस्त्र उद्योग की स्थापना किस शहर में हुई? ये कलकत्ता शहर में हुई। घाटशिला किस लिए प्रसिद्ध है? तांबे के संचित राशि एवं उत्पादन के लिए। भारतीय हीरा संस्थान कहाँ अवस्थित है? ये गुजरात के सूरत जिले में स्थित है। भारतीय दलहन अनुसंधान संधान संस्थान कहाँ स्थित है? ये कानपुर में स्थित है, जो कि उत्तर प्रदेश में है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग कहाँ स्थित है? ये नई दिल्ली में स्थित है। भारत में सुनामी वार्निंग सेंटर कहाँ स्थित है? यह हैदराबाद में है। ये मोस्ट है, पूछा गया कई बार। केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान कजरी कहाँ स्थित है? जोधपुर। ये भी मोस्ट है, कई बार पूछा गया है। भारत का वन्यजीव संस्थान कहाँ स्थित है? ये देहरादून में स्थित है। भारतीय चावल शोध संस्थान कहाँ स्थित है? उड़ीसा के कटक में स्थित है। इंडियन ब्यूरो ऑफ माइंस का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ये नागपुर में अवस्थित है, ये भी पूछा गया कई बार। भारतीय सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ये देहरादून में स्थित है, ये भी पूछा गया है। भारत का प्रथम उर्वरक संयंत्र कहाँ लगाया गया लगा था? ये झारखंड के धनबाद जिले में लगा था। बिरकौनी औद्योगिक क्षेत्र, बिरकौनी औद्योगिक विकास केंद्र कहाँ स्थित है? ये छत्तीसगढ़ के महासमुंद में, ये भी पूछा जा सकता है आगे। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? ये करनाल हरियाणा में स्थित है। राष्ट्रीय दुग्ध विकास बोर्ड कहाँ स्थित है? ये आनंद गुजरात में स्थित है। केंद्रीय खनन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? झारखंड राज्य के धनबाद में स्थित है, ये भी मोस्ट है। गुलमर्ग कहाँ स्थित है? जम्मू एवं कश्मीर के बारामूला जिले में स्थित है। उड़वाड़ा किसके लिए प्रसिद्ध है? ये पारसी फायर टेम्पल के लिए प्रसिद्ध है, पूछा जा सकता है। कलिम्पोंग किसके लिए, किस लिए प्रसिद्ध है? दार्जिलिंग जिले में स्थित एक हिल स्टेशन है, इसलिए प्रसिद्ध है, हिल स्टेशन के लिए प्रसिद्ध है।
गुलाबी नगरी के नाम से किसे जाना जाता है? राजस्थान राज्य के राजधानी शहर जयपुर को जाना जाता है। एगमार्क क्या है, ये पूछा गया कई बार। गुणवत्ता गारंटी प्रदान करना इसकी जो है। दी हिमालयन माउंटेनिंग इंस्टीट्यूट कहाँ स्थित है? ये दार्जिलिंग में स्थित, जो कि पश्चिम बंगाल पड़ता है। धन्यवाद मित्रों।